मैं एक कुट्टा था, हाँ मैं था, पर अब मैं नहीं हूँ, मीचे आप ये जो तश्वीर देख रहे हैं, वो मैं ही हूँ, शायर आप मैंसे कुछ लोगों को ये विवद सदिश्चा देखना अच्छा ना लगे, पर यही मेरी नसीब था, क्योंकि मैं एक कुट्टा हूँ, जिन्दगी आसान ना था मेरी, पर उस छोटी से जिन्दगी को भी मैं हर दिन जिता था, मेरा दिन शुरू होता था, रासे पर खाना ढूने से, और मेरी जात के कुछ इसी तरह होती थी, कभी खाना मिलता था, तो कभी नहीं, मेरा हर दिन एक उम्मेर ले जिता था, कुछ अच्छी लोगों से सामना होता था, तो कुछ बुरे लोगों से, कोई थोड़ा बचा कुछा खाना दे रेता था, तो कोई लाठी पत्थर माता था, कई बार चूटे, जादा जोर से लगने की बजा से, मैं दर्स से रोता था, बिलगता था, पर मैं बोल नहीं सकता था ना, तो कोई कैसे सुन पाता मुझे, जिर्देगी जैसे भी थी, पर गुजर रहती, बता नहीं वो तिन कैसे आया, जब कुछ राक्षे सुचा का सामना हुआ मेरा, मेरा कसूर बस इतना था, कि मैं एक खुता था, और राक्षे सुने पहले मुझे बहुत मारा, मैं दर्स से कहर अपने जुबान में उचे माफी माग रहा था, गिर गिरा रहा अभी ता, पर वो हस रहते मुझे ऐसे देगी, उन में से एक ने मेरे गले में एक रसी फसाई और मुझे पेट से तांग लिया, मैं जिंदा था, और मेरा धम घूट रहा था, मैं अपने हाथ बहर मार रहा थ कोई आकर मुझे इस तकलीब से निकाल ले, पर भी धीरे धीरे मेरा शरीर जवाब देने लगा, और मैं सांसों को रुटा हूँ, मैं सूस कर सकता था, मेरे हाथ पैर रूल गए, और मेरी आखे बंद होने लगी, एक रूस ने दिखाई दे मुझे, मानो ऐसे लगा, जिस अ पाउय तकलीब नहीं होई मुझे, मैं उस रोशनी की और वड़ पर पीछे दिखा तो मेरा शरीर मेरा सांस छोड़ जुका थी, मेरे अम्रित हीरीर मेरे आखे पसामने था, मैं चाहता था, शरीर में बापाज जा सब्त था, पर अब ये तकलीब सहन नहीं होती, मैं जीना मेरे कुछ दोस्ते हैं, रोज रात हम बेवचा फोगना पचन करते थे, जब रास्तों पर गारिया चलना बंद हो जाये, तब हम अपनी मतरग्स्ती चालू करते थे, हम खूब खेलते थे, पर अब मेरा कुछ दोस्त नहीं, अब वो राती तो होंगी, पर उन रातों में मैं न मैं आजाज हूँ, कभी मिलूँगा किसी और रूप में, इस उमीद में मैं कि इन दाफ्चसों पे बीच कुछ अच्छे लूप भी होंगी, जो हमारी तकलिप समझ जाए, तब तक के लिए आलविदा दोस्तों, अब जाना होगा मुझी, बस यही थी मेरी दाफ्चा